अस्सलामुलेकूम मैं दिलकश निगार हूँ और मैं आपको अपने चैनल दिलकश ब्यूटी में वेलकम करती हूँ लीमू पर ये आमसी चीज लगा कर सिर्फ दो मिनट के लिए अपने दांतों पर मल लें आपके पीले मैले दान चांदी की तरह लशकारे मारेंगे एक साफ प्याली लें और इसमें आधे छोटे चमचे से कम नमक डालें नमक थोड़ा सा डालना है इसके मुकाबले में दिन टॉनिक का पाउडर आपने डबल मिगदार में डालना है यानि एक चमचा एक छोटा चमचा आपने डिन टॉनिक का पाउडर डालना है सिर्फ दो ही इंग्रीडियंट्स इस रेमेडी में यूज हो रहे हैं इन दोनों चीजों को अच्छी तहां मिक्स करें आपने जो नमक है वो भी बारीक पिसा हुआ लेना है मोटे वाला ना लें और अच्छी तहां मिक्स करें ये पाउडर तयार है इसे आप अपने पास रख लें किसी डबी में महफूज करके दो से तीन बार इसे यूज कर सकती है आपने ये करना है कि जब भी आपने ये टोट का यूज करना हो तो थोड़ा सा ये पाउडर ले ले और लीमू का एक टुकडा लें एक लीमू को दो हिस्सों में कट करें फ्रेश लीमू हो उस पर ये पाउडर इस तरह से लगाएं और इसे अपने दातों पर मलें आपने हलका सा दबाओ देते ही हुए इसको मलना है ताके लीमू का रस्पी आपके दान्तों पर जाए और यह पाउडर भी दो मिनट तक हल्के हातों से मलें अपने दातों पर अगर आपके दान्त सेंसिटिव हैं या कैविटी का मसला है या सुजन का मसला है तो फिर ये रेमेड़ी यूज़ ना करें अगर दांतों का कोई मसला नहीं है दांत सिर्फ पीले और मेले है तो ये रेमेडी जरूर यूज़ करें इसके बाद कुली कर लें दो मिनट के बाद तो इन्शालत आला हफते में एक से दो बार ये रेमेडी यूज़ करें आपके दांत बहुत ज्यादा चमकदार हो आला हाफिज